इस वक्त मौसम को लेकर बड़ी अपडेट आचुकी है मौनसुन 2022 को लेकर राजस्तान में इस वक्त बड़ी खबर है अब की खाड़ी से उठे चकरवाज से कोटा में रविवार को भारी बारिस देखने को मिली लेकिन आज भी केई जुगों पर कोटा बारा जलावार जिले में हावं के संग तेज बारिस देखने को मिल सकती है दिन पर बादल साय रेंगे केई जिलों में भारी वारिस का अलट मौसवाग ने जारी किया साथ मद्य पर्देश में भी तेज वारिस के चलते केई इसकुलों में भी सूटियां की गई हाली की बता दे राजस्तान के कई जिलों में भारी बारिस का भी अलट जारी हो चुका है अक्त मौसवाग ने रेड वे ओरेंज अलट भी कई जिलों में जारी कर दिया गया मौसवाग यहनों का मन है तो कोटा संभाग में सबसे अधिक असर रहनी की संभावना कोटा के बारा जड़ावार बुंदी समेट कई भागों में मूशलादार बारिस की चेतावनी जारी किये बदादेर राजसान के तीन जिलों में भारी बारिस का रेड अलट कोटा संभाग में भारी बारिस देखने को मिल सकती है मौशलाग या न कहना अगले 24 गंटे के भीतर कोटा संभाग में सबसे ज़्यादा भारी बारिस देखने को मिलेगी बार जैसे हालात अगले 24 गंटे में सबसे ज़्यादा या दिकाई देगा यानि 200 mm से ज़्यादा बारिस हो सकती है मौसवाग ने आज भी केई जिलों में भारी सेती भारी बारिस का रेड अलट जारी किया इन जिलों के लिए 12 जलावाड परताबगर सामिले 10 जिले में 30 भारी बारिस और 10 जिले में यलो अलट जारी किया वही कोटा संभाग के कई जगों पर भारी बारिष देखने को भी मिली होगी कोटा बेराज के दर्स गेट भी खोल दी गई है इस वक्त मौसवाग ने किसानों को सला भी दिया आगामी तीन दिन तक जड़ा तर एलाकों में बारिष की गत्तिविद्या जारी रेगी इसी के च सभी प्रकार के चिड़काओ 24 अगस्त के बाद करें तो सबसे वेतर रहेगा प्रम जिलेवार की बात करें तो जिलेवार में से कई जगों पर आट इंच बसाद हो सकती है 22 अगस्त आज की बात करें तो जलावाड परतावगड में अत्ती भारी बारिष का रेड अलट बारा जलावाड समेत इन जिलों में रेड अलट जारी किया वही बासवाडा मुंदीच तोडगर डुंगरपूर कोटा सिरोई स्वय मादुपूर टॉंक उध्यपूर में भारी बारिष का रेड अलट साथी अजमीर अलवार बेलवाडा दोसा जैपूर करोली राजमन सिक्कर बिकानेर जोतपूर पाली समेत में भारी बारिष का यल अलट जारी किया 23 अगस्ट को एक बार फिर सुरोई उध्यपूर बाड मेर जैसल मेर जैलोर पाली में भारी बारिष का औरेज अलट जारी वाय साथी ने डुंगरपूर रासमन जोतपूर नागोर में भारी बारिष का 23 अगस्ट के दोरान यलो अलट जारी है लेकिन 24 आज अपडेट के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें